चिट्टे का नशा युवाओं की जिंदगी को बर्बाद कर रहा है। नशे के आदी युवा अब अपराध के दलदल में भी धंसने लगे हैं। राजधानी शिमला में पंजाब से चिट्टे की तस्करी कर युवाओं को नशे का आदी बनाया जा रहा है। ऐसे में शिमला पुलिस का ड्रग पैडलरों व नशाखोरी के खिलाफ चल रहा अभियान लगातार जारी है। इसी कड़ी में जिला पुलिस ने एक ऐसे ही अंतर्राज्यीय गिरोह को पकड़ने में कामयाबी हासिल की है। जिला पुलिस ने शिमला के चलौंठी से पंजाब के 4 युवकों को 169 ग्राम चिट्टे के साथ गिरफ्तार किया है। पुलिस अधीक्षक शिमला संजीव गांधी ने बताया कि शिमला पुलिस ने अंतर्राज्यीय नशा तस्कर गिरोह का पर्दाफाश कर चलौंठी से 169 ग्राम चिट्टे के साथ 4 लोगों को गिरफ्तार किया है। चारों अमृतसर पंजाब के रहने वाले हैं। पकड़े गए चिट्टे की कीमत लगभग 25 से 30 लाख है। उन्होंने कहा कि पुलिस युवाओं को नशे से बचाने के लिए भरसक प्रयास कर रही है और 6 महीने में नशा तस्करी करने पर 235 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। वहीं 15 महीने के अंतर्गत अब तक 600 से ज्यादा केस NDPS के दर्ज किए गए हैं और 1000 के करीब नशा तस्करों को गिरफ्तार किया गया है।
देखिए, जो हमारे प्रमुख चैलेंजेस हैं, जैसे कि हम बार बार आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, उसमें क्राइम में जो है वो ड्रग्स पैडलिंग की जो एक्टिविटीज़ है वो एक प्रमुख रूप से एक मेजर चैलेंज के रूप में इमर्ज हो रहा है और इसमें बहुत ज़्यादा सतर्कता की और एफर्ट्स की आवश्यकता रहती है। पिछले अगर हम एक सप्ताह की बात करें तो शिमला ज़िले में हमने 20 से ज़्यादा ड्रग पैडलर्स को अरेस्ट किया है और जो सीजर्स हैं, जो कॉन्ट्राबैंड के सीजर्स हैं, वो क्वांटिटीज़ जो हैं वो भी पकड़ी हैं और इन्वेस्टिगेशन हमारी चल रही है। इसमें जो ध्यान देने योग्य बात ये है कि जो सिस्टम है पुलिस का वो अलर्ट है और जो इस प्रकार की ड्रग पैडलिंग एक्टिविटीज़ से अपनी प्रॉस्पेरिटी को अर्न करना चाहते हैं उनके लिए हम काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैसेज दे रहे हैं कि ये तरीका नहीं हो सकता है कि जिससे आप जो है अपनी प्रॉस्पेरिटी को ढूंढें। पुलिस बड़ी कमिटमेंट के साथ और कन्विक्शन के साथ ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन ले रही है। उनकी प्रॉपर्टीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, उनकी व्हीकल्स को फ्रीज़ कर रहे हैं, सीज़ किया जा रहा है और ऐसे लोगों के खिलाफ जो इंटरस्टेट ड्रग सप्लाई करते हैं, स्थानीय स्तर के ऊपर जो है वो ड्रग पैडलिंग एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, उनको हमने प्रॉपरली चिन्हित किया है। और अगर आप एक साल का हमारा लेखा जोखा देखें पिछले 15 महीने में, तो डिस्ट्रिक्ट शिमला पुलिस ने लगभग 1000 व्यक्तियों के खिलाफ अलग अलग मामलों में कार्रवाई की है, करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी को इन्वेस्टिगेट किया है और 600 के करीब केसेस जो हैं वो हमने दर्ज किए हैं। ये प्रमाणित करता है कि हमारी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ड्रग्स के अगेंस्ट जो है वो कमिटमेंट का लेवल क्या है और हम इस चीज़ को लेकर के कितने सीरियस हैं, गंभीर हैं। और अगर एक और इम्पैक्ट की असेसमेंट हम करते हैं कि इन एफर्ट्स का इम्पैक्ट क्या है, तो मैं पूरे कमिटमेंट के साथ और कन्विक्शन के साथ आपके साथ ये शेयर कर सकता हूँ कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में जिस प्रकार से ड्रग्स की प्रोलिफरेशन हो रही थी, जिस प्रकार से स्प्रेड हो रहा था, उस पर काफ़ी लार्जर एक्सटेंट तक हम कामयाब हुए हैं इसमें अंकुश लगाने के लिए। देखिए, अभी एक सप्ताह में लगभग 6-6.5 किलो के करीब हमने ओपियम पकड़ी है और 150 के ग्राम जो है हमने चिट्टा पकड़ा है। इसी मात्रा में जो है चरस भी पकड़ी जा रही है। तो ये तो मैं एक सप्ताह का आपको बता रहा हूँ, बड़ा पूरा साल का अभी तक का जो डिटेल्ड जो डेटा है उसको मैं आपके साथ कुछ समय में शेयर करूँगा। तो ये जो इम्पैक्ट है वो quantity plus number of persons आपने कितने इस दायरे में, कानून के दायरे में लेकर के आए हैं, उससे इम्पैक्ट क्रिएट होता है। और वो हम जो है बैकवर्ड फॉरवर्ड सब तरह के इन्वेस्टिगेशन में जो है अपने एफर्ट्स जो है वो लगा रहे हैं। और कई मामले ऐसे हैं जिसमें एक ही केस में 10 से 12-12 लोग भी अरेस्ट हो रहे हैं। तो उससे जो है इन्वेस्टिगेशन की सीरियसनेस जो है अपने आप में रिफ्लेक्ट होती है। और अभी एज ऑन डेट जो है वो अगर आप अपने लेवल पे भी असेसमेंट करते हैं तो हमारे डिस्ट्रिक्ट में, कैपिटल एरिया में ख़ास तौर पे जो चिट्टा का जिस तरह से अवेलेबिलिटी थी उसमें बड़े लार्जर एक्सटेंट तक जो है कमी आई है। ये पुलिस की एफर्ट को और कमिटमेंट को भी रिफ्लेक्ट करता है और साथ साथ में जो उसके इम्पैक्ट है उसको भी दर्शाता है। देखिए, पिछले कल 169 ग्राम चिट्टा हमने पकड़ा है। ये पंजाब के रहने वाले युवक हैं। इनकी उम्र का जो एज ग्रुप है वो 26 से 28 वर्ष का है, अमृतसर के रहने वाले हैं। और इनका जो इन्वेस्टिगेशन जो अभी चल रही है कि यहाँ पर स्थानीय स्तर पर जो है वो किसके साथ इनके लिंक्स रहे हैं और किस किस व्यक्ति को साथ ये पहले कितनी बार आए हैं, इनके ऊपर कितने केसेस हैं, तो वहाँ की जो पुलिस है अमृतसर क्षेत्र की जहाँ से बिलोंग करते हैं उनके साथ भी हम संपर्क में हैं। देखो, नशे में तो जब हम नशे का एनालिसिस करते हैं तो सिंथेटिक ड्रग्स जो है वो बहुत बड़ा चैलेंज है। और सिंथेटिक ड्रग्स के ऊपर जो जिस प्रकार से उसका प्रचार प्रसार हो रहा है, स्वास्थ्य के लिए भी बहुत विघटनकारी रहता है, किसी की हेल्थ के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। तो सभी प्रकार के मामले आते रहते हैं। और बेसिक चीज़ ये है कि हमको जो है as a police organisation we are among the one among the stakeholders. नशे के विरुद्ध काम करने वाले और भी बहुत सारे हमारे पैरेलल डिपार्टमेंट्स हैं, वो भी अपना काम कर रहे हैं, हम वन अमंग देम हैं। तो जो हमको करना चाहिए उसको हम अपने काम को, अपने जो एफर्ट्स हैं उनको पूरी कमिटमेंट और सजगता के साथ कर रहे हैं और हर चीज़ का एनालिसिस कर रहे हैं।